हाय एवरीवन, 2023 को लेकर काफी सारे बच्चे एक सवाल पूछ रहे हैं कि कब से यूट्यूब पर 23 की क्लासेस शुरू होंगी, स्ट्रेटेजी हम क्या रखें, कौन सी बुक्स हमें फॉलो करनी चाहिए, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करें पर चैप्टर सो that बेहतर से बेहतर हम 23 में स्कोर कर सकें। और ऐसे कई सारे क्वेश्चंस हैं जो लगातार आपके आ रहे हैं या ऐप के एफएक्यूज हैं बेटा। आपके इन सभी सवालों का आज के इस वीडियो में हम जवाब दे रहे होंगे। मेरा नाम है Mahendra Singh और Unacademy NEET के चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। NEET 2023 की जर्नी आज के इस वीडियो से शुरू करते हैं बेटा। इसमें Study Tips आपको मिलेगी, स्ट्रेटेजी आपको मिलेगी, Best Books कौन सी फॉलो करनी है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों में क्या करना है सो that आप एक इफेक्टिव तरीके से अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर पाएंगे और फिर आप उसे फॉलो भी कर पाएंगे। स्ट्रेटेजी वाइज अगर मैं बात करूं बेटा तो आपको अपनी खुद की एक स्ट्रेटेजी बनानी है। किसी की सजेस्ट की हुई स्ट्रेटेजी से ज्यादा बेहतर अगर आप अपनी खुद की स्ट्रेटेजी बनाओगे। पॉइंट्स हर जगह से उठाइए, ठीक है, और उन सारे पॉइंट्स को एक्यूमुलेट करके फिर अपनी सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग एक बेहतर से बेहतर स्ट्रेटेजी आप प्लान करें, आप ज्यादा आगे पहुंच पाएंगे, बेहतर आउटपुट ले पाएंगे। कुछ क्वेश्चन जो आपके दिमाग में शायद अभी चल रहे हो वो ये कि कौन सी बुक्स हमें फॉलो करनी चाहिए, एनसीईआरटी फिजिक्स की रीड करनी है या नहीं करनी, अगर करनी है तो तरीका क्या होगा और कब पढ़नी चाहिए। फिर number of questions per chapter, best way to practice PYQs, जब चैप्टर खत्म हो गया तो हाथ के साथ सॉल्व करें, टॉपिक वाइज सॉल्व करें या एकदम सिलेबस कंप्लीट करने के बाद में एंड में पीवाईक्यू सॉल्व करना है बेटा। अब भाई ये गोल्डन क्वेश्चन है, क्लास इलेवेंथ हमने खराब कर दी, एक्स वाई जेड रीजन जो भी रहा है, ऑलमोस्ट 90% स्टूडेंट्स का हो जाता है। आप अकेले नहीं हैं इस जंग में, तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए बेटा। बहुत सारे बच्चे आपकी तरह जिनका क्लास इलेवेंथ खराब हो चुका है। अब सवाल यह है कि नीट और बोर्ड्स दोनों के एक साथ कैसे मैनेज करें, क्योंकि बोर्ड्स भी इंपॉर्टेंट है और नीट भी इंपॉर्टेंट है, और पेरेंट्स कह रहे हैं कि भाई बोर्ड्स में अच्छे परसेंटेज बनाना बेहद जरूरी है, गलत भी नहीं है, खैर उनकी जगह वो सही है। तो आपके इन सभी सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में आपको मिल जाएगा, अंत तक जरूर देखना बेटा। तो दो तरह के स्टूडेंट्स यहां पर हैं, एक वो जिन्होंने क्लास 11 पूरी तरह से खराब की हुई है, एक वो बच्चे जिन्होंने बहुत थोड़ा बहुत कुछ थ्योरेटिकल पढ़ा हुआ है, प्रैक्टिस नहीं करी है। मैं कहता हूं मैंने कैटेगरी भले ही दो बना दी, लेकिन आप हैं एक ही तरह के सभी बच्चे। आप क्लास ट्वेल्थ से शुरू करिए अपना जो भी NEET 2023 का सिलेबस है आप उसे शुरू क्लास ट्वेल्थ से करिए बेटा। पहले तो एनटीए की वेबसाइट से जाकर सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों का सिलेबस आपका हैंडी होना चाहिए, स्टडी टेबल के सामने लगा हुआ होना चाहिए, और जो जो चैप्टर्स होते चले जा रहे हैं उसके ऊपर आप क्रॉस बनाते चले जाइए, एक लाइन बनाते चले जाइए, टिक बनाते चले जाइए, इससे कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट होगा। तो क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस पहले करने का फायदा क्या है? दो फायदे बेटा। पहला तो क्लास ट्वेल्थ का जो सिलेबस है वो नीट में मोर देन 50% पूछा जा रहा है, तो नीट का 50% से ज्यादा सिलेबस हो जाएगा, और दूसरा बोर्ड्स का प्रेशर भी रिलीज होगा बेटा।
अब ये आ, अगर आप ऐसा करने का प्लान कर रहे हैं कि क्लास ट्वेल्थ पहले खत्म करोगे तो कुछ कुछ सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आने वाली, जैसे फिजिक्स में और फिजिकल केमिस्ट्री में। अगर सीधा आप क्लास ट्वेल्थ पे जंप करोगे और अगर बेसिक मैथ कंप्लीट नहीं करोगे तो फिर आपको चैप्टर्स समझने में दिक्कत होगी। फिजिकल केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से लॉग्स, एंटीलॉग्स बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, और फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, ट्रिग्नोमेट्री, थोड़ा बहुत ज्योमेट्री, राइट। तो ये आपको आना चाहिए बेटा, तभी आप फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री में अपनी फिजिक्स को और फिजिकल केमिस्ट्री को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट्स को समझ सकते हैं, क्वेश्चंस आपसे बनना तभी शुरू होंगे। तो ये बहुत जरूरी है। अगर आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अभी से पढ़ना शुरू करना चाहते हैं तो जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत जरूरी है, आपको आनी चाहिए। वैसे जब आप टीचर के साथ पढ़ेंगे तो कोई भी educator आपको पहले जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ही पढ़ाता है, तो यहां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन ये फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री के लिए basic maths is really really important. अब ये सारी चीजें तो आपको बता दी गई। अब तीन सब्जेक्ट है बेटा आपके पास, बायोलॉजी है, फिजिक्स है और केमिस्ट्री है। तो बायोलॉजी में आपको मालूम है एनसीईआरटी बाइबल है भाई, भगवान है, और जिस भी आप educator को फॉलो करेंगे, ठीक है, जिनके साथ आपकी फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए, हमारे चैनल पे भी फ्री कोर्सेस आएंगे फॉर श्योर, लेकिन वो फ्री कोर्सेज जो हैं जब NEET 2022 का एग्जाम खत्म हो जाएगा उसके बाद शुरू होंगे। टिल then आप चाहें तो हमारी मेधावी के कोर्सेज से पढ़ सकते हैं बेटा। तो ओनली एनसीईआरटी is necessary, मतलब ये बाइबल है बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स और एनसीईआरटी एट your finger tips, ये तीन किताबें अगर आपके पास है तो जितने मेरे बच्चे मेरे साथ एसोसिएटेड है बेटा, जिन्होंने रैंक्स निकाली है, उन्होंने बस ये तीन चीजें करके बेहतर अपना काम कर लिया। फिजिक्स में अगर हम बात करें बेटा, expert lectures are really important, तीनों ही सब्जेक्ट में expert lectures are really important बेटा। तो क्लास नोट्स पहली चीज, दूसरा पीवाईक्यूज। क्लास नोट्स में ही आपको कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन पीवाईक्यू के जरिए करवाया जाता है बेटा। अगर आप मुझसे कनेक्टेड होकर पढ़ रहे हैं, अगर आपकी और मेरी फ्रीक्वेंसी मैच कर रही है, तो मैं हमेशा किसी भी कॉन्सेप्ट को विदाउट पीवाईक्यू नहीं समझा रहा होता हूं। तो आपके हाथ के साथ पीवाईक्यू हो जाते हैं बेटा। अगर किसी बुक की बात करें कि कौन सी Best Books है जिसे हम फॉलो कर सकते हैं, तो वो है डीसी पांडे, ठीक है। फिर उसके बाद आप चाहें तो अगर आप प्लस ज्वाइन कर रहे हैं और अगर आप MSLIVE कोड यूज करते हैं बेटा, ठीक है, अगर आप प्लस ज्वाइन कर रहे हैं, MSLIVE कोड यूज करते हैं, अगर आप एनविजन का हिस्सा बन रहे हैं तो you will be able to get MS modules बेटा। क्या है ये? ये फाइव एक्सरसाइज का एक मॉड्यूल है पर चैप्टर बेटा, और पांच एक्सरसाइज में पहली एक्सरसाइज बेसिक क्वेश्चन जिसपे कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन, दूसरे में मिक्स्ड कॉन्सेप्ट, तीसरे में नए तरीके के सवाल जो पहली बार आपके सामने होंगे, आपने कहीं और नहीं देखे होंगे, फोर्थ में पीवाईक्यूज और फिफ्थ में हम असर्शन रीजन रखते हैं। अगर आपने फिजिक्स में एमएस मॉड्यूल सॉल्व कर लिए तो आपको और कोई किताब और किसी तरह का स्टडी मटेरियल फॉलो करने की जरूरत नहीं है। केमिस्ट्री में एनसीईआरटी एज यूजुअल, वो तो पढ़नी पढ़नी है बेटा। फिर NCERT exam plus, NCERT your finger tips, और एक कोशिश आप करिएगा डेली बेसिस पर, चाहे आधा घंटा 45 मिनट हो सके तो एक घंटा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अपने से डेली पढ़े बेटा।
अभी आपके पास समय है, देखिए एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम आपके पास बनता है। अगर आप स्कूल जाते हैं तो बस में ट्रैवल करते वक्त आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक चैप्टर पढ़ सकते हैं, एक घंटा बस आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को डेली दे दीजिए, तो जब तक आपका सिलेबस बाकी चीजों का खत्म होगा आप सेल्फ हेल्प से इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट कर चुके होंगे, क्योंकि पूरा का पूरा आता एनसीईआरटी से उठा के बेटा। और जब आपको एजुकेटर पढ़ाएंगे तब डबल से यह बेहतर तरीके से क्लियर हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक आइडियल स्ट्रेटेजी जो मैं सजेस्ट करता हूं मेरी तरफ से क्या होनी चाहिए। सबसे पहला, आपको कोई भी एक पर्टिकुलर बेच फॉलो करना है बेटा, एक्सपर्ट लेक्चर्स को फॉलो करना है, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी और बायोलॉजी में भी। फिर जो भी क्लास इलस्ट्रेशन क्लास में करवाए जाते हैं, जैसे अगर फिजिक्स में पढ़ा रहा हूं तो मैं क्लास में कॉन्सेप्ट्स को सिखाने के लिए कुछ क्वेश्चंस आपको करवाता हूं हाथ के साथ, वो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्हें अपने घर पे एक बार फिर से जरूर आपको सॉल्व करना है सॉल्यूशन को हाइड करके। फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जितने भी पीवाईक्यूज हैं वो आज के आज खत्म कर लीजिए। फिर जो भी डीपीपीज आपको मिलती है हेलो फिजिक्स के Telegram Channel पर, अगर आप फिजिक्स मुझसे पढ़ेंगे तो डेली बेसिस पर मैं आपको डीपीपी अवेलेबल करवाऊंगा बेटा। फिर आपको फॉर्मूला चार्ट्स और शॉर्ट नोट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉर्मूला चार्ट्स चैप्टर वाइज बना लीजिए, शॉर्ट नोट्स भी चैप्टर वाइज, खुद के शॉर्ट नोट्स होना चाहिए बेटा, हैंड रिटर्न आप अपने खुद बनाइए। बहुत सारे एजुकेटर्स, मैं खुद भी प्रोवाइड करता हूं और भी बहुत सारे एजुकेटर्स प्रोवाइड करते हैं, लेकिन हमारे बनाए हुए शॉर्ट नोट्स उतने इफेक्टिव आपके लिए नहीं होंगे जितने आपके खुद के शॉर्ट नोट्स होंगे। तो ज्यादा बेहतर है आप अपने खुद के शॉर्ट नोट्स बनाएं। फिर सेल्फ हेल्प प्रैक्टिस पेपर बेटा, ये क्या है? जब आप कोई मॉड्यूल सॉल्व कर रहे हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट का हो सकता है, वो मॉड्यूल एमएस मॉड्यूल हो सकता है या फिर कोई स्टैंडर्ड बुक जैसे डीसी पांडे सर का किताब, तो जब आप इन्हें फॉलो कर रहे हैं तो कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलते हैं थ्रू आउट द चैप्टर जो बहुत अच्छे हैं बेटा। उन चैप्टर्स पर आप स्टार मार्क कर दीजिए, उन सॉरी उन क्वेश्चंस पर आप स्टार मार्क कर दीजिए बेटा, और उन क्वेश्चंस को फिर आप एज ए टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं। आधा घंटा 45 मिनट का टाइम सेट करो, और जैसे सपोज अगर मान लीजिए आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स प्रैक्टिस किया, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आपने 20 क्वेश्चन सेलेक्ट किए, अब उन 20 क्वेश्चन को आप जो है 30 मिनट में खत्म करने की कोशिश करें बेटा, तो आपका खुद का एक पेपर हो गया। इससे किसी पर भी आपकी डिपेंडेंसी नहीं होगी और इफेक्टिव आप काम कर पाएंगे। तो डे वन से आपकी हैबिट बनेगी एग्जाम देने की बेटा, और यही हैबिट आपको आगे ले जाएगी, यही हैबिट आपको रैंक दिलाएगी। और जो भी कॉन्सेप्ट आप सीखते हैं अपने दोस्तों के साथ डिस्कस जरूर करें। ये रिवीजन का सबसे इफेक्टिव और बेहतर तरीका है। ग्रुप स्टडी भी हो जाती है और आप अपने दोस्तों से जब क्वेश्चंस पूछोगे, कॉन्सेप्ट पूछोगे, फिर वो भी आपसे कुछ पूछेगा, तो ऐसे करके आप अपनी फिजिक्स को, केमिस्ट्री को और बायोलॉजी को हैंडी रख सकते हैं बेटा। मल्टीपल रिविजन्स आपके ऐसे ही संभव हो पाएंगे। ठीक है जी। अब बात यह है कि सर पढ़ाई यूट्यूब से करनी चाहिए या फिर प्लस से। देखिए बिल्कुल चॉइस आपकी है।
मर्जी आपकी, आप यूट्यूब से पढ़ सकते हैं, मर्जी आपकी, आप प्लस से भी पढ़ सकते हैं। यूट्यूब पर कोर्सेस आएंगे लेकिन आफ्टर सेवनटीन्थ जुलाई बेटा, ठीक है, आफ्टर सेवनटीन्थ जुलाई यहां पर नई बैच आएगी अगर आप बात करें तो, ठीक है। यानी कि अभी तो आपको क्या करना है, अभी आपको अपने लिए यहां पर करना पड़ेगा बेटा खुद से। तो आप मेधावी को फॉलो कर सकते हैं अगर आप क्लास इलेवन करना चाहते हैं, आप संजीवनी और मंथन को फॉलो कर सकते हैं बेटा अगर आप चाहते हैं क्लास ट्वेल्व को कंप्लीट करना। और अगर आप प्लस ज्वाइन कर सकते हैं बेटा तो डेफिनेटली यहां पर हम लोग एनविजन बैच चला रहे हैं और एनविजन आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। अर्ली अगर आप स्टार्ट करेंगे तो you will be ahead of the curve बेटा, और फिर किसी तरह की आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट। तो यहां पर यह बात मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अभी हम लोगों ने ट्वेंटी परसेंट तक का आपको बेनिफिट मिल सकता है बेटा। अगर आप कोड यूज करेंगे MSLIVE तो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के साथ ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको एडिशनल बेनिफिट्स यहां पर मिल जाएंगे बेटा। तो ये बहुत जरूरी है। अगर आपको ठीक लगता है कि यार यूट्यूब पर डिस्ट्रैक्शंस होंगे और why I should wait for एक से डेढ़ महीना दो महीने का समय है, मैं इतना टाइम क्यों खराब करूं, मुझे अभी से एनविजन का हिस्सा हो लेना है और मुझे पूरी Unacademy NEET की टीम के साथ कनेक्ट होकर पढ़ाई करनी है, तो फिर ये ज्वाइन कर लेना चाहिए बेटा, MSLIVE कोड लगा लेना। अच्छा, अब क्या क्या अगर आप ट्वेंटी थ्री की तैयारी करना चाहते हैं तो वन ईयर का Subscription आपके लिए काफी होगा बेटा, ठीक है। और अगर आप ट्वेंटी फोर की तैयारी करना चाहते हैं तो आप टू ईयर का Subscription प्लान कर लीजिए, आपके लिए टू ईयर का Subscription बेहतर होगा। और जल्दी से अगर प्लान कर ही रहे हैं, मन बना ही लिया है, इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच ही लिया है कि आगे चल के बेटर से बेटर रिटर्न ले पाएंगे बेटा, तो जल्दी से Subscription ले लेना, ज्यादा इंतजार मत करना, क्योंकि ये ट्वेंटी फाइव परसेंट का जो ऑफर है ये सीमित समय के लिए है। अब और क्या सवाल आपके रह गए अभी, तो should I read NCERT of physics और नॉट? तो इसका जवाब है ऑफ कोर्स पढ़नी पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ोगे तो काम चल जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों में ही सवाल एनसीईआरटी से ही आते हैं बेटा। लेकिन इसका बेस्ट ऑर्डर क्या है? सबसे पहले एक्सपर्ट के लेक्चर करो, फिर डीपीपी सॉल्व करो, फिर पीवाईक्यू सॉल्व करो, फिर शॉर्ट नोट्स बना लो और उसके बाद जाकर एनसीईआरटी रीड करो लास्ट में, तो ज्यादा समझ में आएगा, ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। अब should I solve book बेटा, यहां पर अब क्वेश्चन क्या आता है, should I solve back exercise of NCERT? Physics में जो पिछले की एक्सरसाइज है बेटा, जो पीछे के क्वेश्चन है, क्या वो सॉल्व करने चाहिए? तो देखो उसका जवाब ये है कि हाँ, आपको उन्हें सॉल्व करना तो चाहिए, लेकिन कैसे? जस्ट क्वेश्चन को रीड करो, क्या दिया है और कैसे उसको सॉल्व करेंगे, केवल मेंटली उसके बारे में सोचो बेटा, उसके पीछे की फिजिक्स को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो, क्योंकि एनसीईआरटी के जो बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन है उनमें मैथमेटिक्स बहुत ज्यादा है बेटा, उतनी ज्यादा मैथमेटिकल कैलकुलेशन NEET में रिक्वायर्ड नहीं है, तो आप उसे स्किप कर सकते हैं, बट मेंटल कैलकुलेशन करके उसके पीछे की फिजिक्स और कॉन्सेप्ट्स जरूर आपको सीखना है, right. So thank you so much, hope आपको ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए काफी सारे इंसाइट्स मिले होंगे बेटा। बायोलॉजी में, केमिस्ट्री में, फिजिक्स में कौन कौन से बुक्स फॉलो करने हैं, किस तरह से पढ़ाई करनी है, यूट्यूब पर हम कब से आपके लिए कोर्सेज लेकर आएंगे, प्लस पर ऑलरेडी आपके लिए कोर्स एनविजन के नाम से चल रहा है, MSLIVE कोड लगाकर आप उसे फॉलो कर सकते हैं। और किसी भी तरह की अगर आपको फर्दर Study Tips या फिर हेल्प चाहिए रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन तो T dot me slash Unacademy hello physics आप ये Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। You can connect me, connect with me बेटा, और मेरी टीम के साथ भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। अगर आप Subscription प्लान करें तो MSLIVE कोड लगाकर अपने लिए 25% सेव कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में बेटा यहां पर prices are going to be high. तो अभी आपको काफी अमेजिंग बेनिफिट मिल रहे हैं और आप देख सकते हैं केवल मई 19 तक यानी कि 2 या 3 दिन का समय आपके पास है। तो अगर मन बना लिया है तो फिर प्लान कर लीजिए। 23 के लिए 1 ईयर का Subscription, 24 के लिए 2 ईयर का Subscription. Suggested code is MSLIVE बेटा। Till then wish you all the very best, bye bye, take care.